नमस्का दोस्तो एमिक्टी एंड इक्षीम आपकर सौलत है दोस्तो दुनिया में ऐसे कैई जीव जून्तू की भर्मार है जो दिगने में बेरद ही अजीव लगते हैं इन्हें देखकर लोग सोच में पढ़ जाते हैं यह इसी धर्टी के हैं या किसी दूसरे ग्रह से आई हैं आज हम कुछ ऐसे ही अजीव गरीज जीव के बारें बताने जा रही हैं जिरें जानकर आप भी कहेंगे अरे यह कौन सा जीर है तो चली दोस्तो जान लेते हैं इन जीव के बारे में नमबर एक नेकेड मोल रेट दोस्तो इस जीर को नेकेड मोल रेट कहते हैं जो पूर्वी अफरीका में पाया जाता है यह एक परकार का चुवाई है लेकिन इसकी खाल कुछ ऐसी लगती है जैसे कि इसके उपर का चम्रा किसी ने निकाल दिया हो इसके सरीर पर आम चुवों की तरह बाल नहीं होते और इसकी चम्री जुर्यों वाली होती है नमबर दो सैंगा एंटिलोप दोस्तो इसे सैंगा एंटिलोप कहा जाता है यह दिखने में किसी हीरन की तरह ही होते हैं लेकिन इनकी लंबी बेडंगी नाक इने सबसे अलग और खास बनाती है दोस्तो सैंगा एंटिलोप, रूस और कजातिस्तान जैसे दे से पाई जाते हैं नमबर दिन पिंक थेरी अर्मारडीलो दोस्तो यह जीव दिखने में तो किसी चुही की तरह लगता है लेकिन इसके सरीर के उपरी हिस्से पर ऐसा लगता है जैसे अलग से कोई परत रख दी गई हो इसे पिंक थेरी अर्मारडीलो कहते हैं दोस्तो खुदाई में माहिर यह जीव इतनी तेजी से जमीन में खुदाई करते हैं मानो पानी में तह रही हो नमचार लेंपरे मचली दोस्तो यह आर्गटिक महासागर में पाई जाने वाली मचली की तरह होती है जिसे देखर कोई भी डर जाए इस अजीव और गरीब मचली को लेंपरे के नाम से जाना जाता है दोस्तो माना जाता है कि अपने नुकेले दांतों और लंबी जीव वाली मचली एक वार किसी सिकार को पगड़ ले तो फिर उसका बचना लगबर नामुम्किन हो जाता है यह अपने सिकात को खाती नहीं बलकि इसके सरीर पर अपने दाद गड़ा कर कैई जिनों इसके सरीर से खून और बाकी सारे जरूरी तद्व निकाल कर पीती रहती है दोस्तो इसे इसकी मूपर बनी अजीव तरे की नाग किसी सितारे के जैसी दिखती है इसी लिए इसका नाव ऐसा ही पड़ा दोस्तो इनकी अजीव गरीव नाग बहुती कम ओक्सीजन वाली जंगे पर भी इन्हें जिन्दर रखती है यह अपने नाग से छूगर ही पता लगा लेते हैं कि सामने पड़ी चीज खाने लाइट है या नहीं दोस्तों यह आप चाहते हो आगी विसी प्रकार से आपको वीडियो मिलती है यह तो चैनल के सब्सक्राइब बटन और बैल आइकन पर क्लीज रूब कर देना है इसलिए कि जब भी हम कोई वीडियो अप्लोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेजन आपको प्रूज मिल जाए धन्यवाद